मनीश कस्चप जी हैं, वो कार है कि जर पचीस में हम अक्केले मुख मंतरी के कार जो सपना देख रहे हैं तेजस्वी जी वो पूरा नहीं होने देंगे वो इसे लोगों का नाम ही ने लेते हैं जिसका कोई अपना वजूद नहीं है जो टिटिहरी के तरह टांग उठा करके आसमान रोकने का दावा करें वो तो खुद बोड रहे हैं कि तेजस्वी जी सब काम नहीं करते हैं उसको समझ लेना चाहिए कि टिटिहरी अपने अस्तर पर भी नहीं रहा पाता है अगर वो टांग उठा लेता है भाजपा रुखी नहीं सका भाजपा से रुखी नहीं पा रहा है अब भाजपा का समर्थक रोक लेगा तमिल नाडू पुलिस और बिहार पुलिस दोनों ने चीनित कर लिया है दोनों जगा केस हुआ है जल्ली वो सलाकों के पिछे होंगे वो भी वैसा व्यक्ति जो भाजपा का एडिलोजी से भी नहीं चलता है अपने एडिलोजी से चलता है कहां कहां से किसका किसका नाम ले लेते हैं अपने आपको भी अस्थापित करने के लिए किस किस तरह का खेल खेलता है किस किस तरह का ड्रामा रज़ता है किस किस तरह का फेक न्यूज बनाता है जितने बिहार से नेता गय थे जितने लोग गय थे चिराग जी भी गय थे बहुत टांग उठा करके कि कुछ ले करके हम कि यह बात अगर जूट सावित होगा तो मैं च्छमा मांगूंगा च्छमा मांगने के लिए तयार रहें कल से सदन खुल रहा है मैं राजकुमार और आप दिख रहे हैं देक्ट विस्ट देखिए इस वक्त हम अर्जेडी कार्याले में अंदर मौजूद हैं हमारा साथ एजाज अहमाध हैं प्रवक्ता हैं इनसे बात करेंगे सर जो मनीश कश्यब जी हैं यूटूबर हैं चलाते हैं वो कार है कि दो जर प आर काते हैं घै टीटीति हिरी भी ठांग उठा के कहता है कि हम आसमान को रोक लेंगे पा इसा इसा बात ske जनता ने बीधायक चुनती है जी अब बीधायक ने मुख मंत्री बनाता है व्यक्ति भाजपा रुखी नहीं सका भाजपा से रुखी नहीं पा रहा है अब भाजपा का समर्थक रोख लेगा उभी वैसा व्यक्ति जो भाजपा का एडिलोजी से भी नहीं चलता है अपने एडिलोजी से चलता है वैसा व्यक्ति कहां कहां से किसका किसका नाम ले लेते ह जो अपने आपको भी अस्थापित करने के लिए किस-किस तरह का खेल खेलता है किस-किस तरह का ड्रामा रचता है किस-किस तरह का फेक न्यूज बनाता है उसकी बात कर रहे है कहीं से है जनता में स्विकार वो जनता के बीच में स्विकारता है तेजस्वी परसाज जादव का दलितो, सोसितो, पिछडो, वंचितो आम लोगों के बीच और खास तोर से नोजवानों के बीच जो तेजस्वी जी की लोग प्रियता है ये छुपी हुई बात नहीं है और तेजस्वी जी के परती जो समान है जो लोगों का कहीं न कहीं अपनापन है वो असपर्श उससे दिखता है आप लोग किसको किसको खाड़ा कर देते है, कौन कौन लोग भारती हैंता पार्टी के पास तो अपना कोई सोंच ही नहीं है अपना कोई निता ही नहीं है अब भाजपा पिछले दरवाजे से कभी किस को कभी किस को कभी अपने पिछ पर दूसरे को लाके खिलाना चाहता है कभी कुछ करना चाहता है कभी जो हैं उसका समझ ही में नहीं आता है किस किस तरह का राजनीत कर रहा है भाजपा धर्म की राजनीत से आजीज आ गिया अब छेतरवात की राजनीत पर आ गिया अब छेतरवात की राजनीत में भी वैसे लोगों का सहरा ले रहा है जो छदम राजनीत में कहीं ना कहीं भारतिय इंतापाटी के मददगार बने हुए है और ऐसे लोग चाह के भी भारतिय इंता पाटी को फाइदा नहीं पहुचा सकते हैं भारतिय इंता पाटी का नुक्सान जरूर कर सकते हैं आप देखेंगे कि भारतिय इंता पाटी के नेता सदन में कहे थे कि ये बात अगर जूट सावित होगा तो मैं छमा मांगूँगा अब छमा मांगने का समय आ गिया है वो छमा उठा करके कि कुछ ले करके हम आएंगे और उल्टे पाउं उनके लिए महांगा पड़ गिया सोधा लोगों ने कहा तमिल नाडू के लोगों ने कि बिहार और तमिल भाई भाई तुम कहां से आई इस तरह की राजनीत को जो लोग करना चाह रहे थे सब का पोल खुल गिया है लोग अपना मूँ छिपाए चल रहे हैं तेजस्वी जी आप तो चांदी के चमच लेकर पैदा हुए तो हम भी स्टील के चमच लेकर पैदा हुए तो याद रखिएगा कि स्टील चांदी से ज्यादा मजबूत होता है इसका मतलब क्या कहना चाहते हो गलत पहमी के सिकार ह तेजस्वी जी संघर्ष से आंदोलन से और तेजस्वी जी वैसे वैक्तित के घर के आंगन में पैदा हुए हैं जिसने संघर्ष देखा जिसने गरीबी देखा जिसने मुफलिसी देखा जिसने गरीबों की सेवा किया जिसने जोपड़ियों को बसाने का काम किया जिसने व जो मौका है वो देने का काम किया है वंचितों के बीच सोसितों के बीच पिछडों के बीच दलितों के बीच जो पहचान तेजस्वी जी के परिवार की रही है और जो सपना गरीबों ने देखा था उस सपने को पूरा करने का अगर किसी ने काम किया है तो वो तेजस्वी जी या तेजस्वी जी के परिवार के लोगों ने किया है इसलिए गलत फ़हमी के सिकार ना बने इसका सिर्फ तो दावाट टोक रहा है कि हम आपको दोजर पचेस में नहीं बनने देंगे मुख मंतरी यह बोला तो कि उजिसके लिए छद्म रूप से काम कर रहने हैं वो तो कुछ कर ही नहीं पाए लालू परसाद लालू परसाद का परिवार अर तेजस्वी जी अ तेजस्वी जी का संगर्स इस देश की राजनीत में बिहार की राजनीत में लोगों के बीच में अदम सहस लोगों के चहरे पर मुस्कान लाने का नाम है और इसको कोई चाह कर भी मिटा नहीं सकता है बलके हम वैसे लोगों का नाम ही ने लेते हैं जिसका कोई अपना वजूद नहीं है जो टिटिहरी के तरह टांग उठा करके आसमान रोकने का दावा करे उसको समझ लेना चाहिए कि टिटिहरी अपने अस्तर पर भी नहीं रहा पाता है अगर वो टांग उठा लेता है तब तो इस तरह का टांग उठा करके बोलने से उनका भला तो होगा ही नहीं बलके वो कहीं ना कहीं उन लोगों का भी बुरा कर रहे हैं जिन लोगों के लिए वो राजनीत करना चाह जो हम आपतारी दे क्यों बोलाएंगे विहार में ना किसी को बचाया जाता है वियार में कानून अपना काम करता है और नयायके परिधी में जो भी आएगा उसको सासन परुआशन कृठोर्तम सजा देती है यह समझ में आ जाना चाहिए और वैसे लोगो को जो कहीं न कहीं छेत्रवाद और भासाई नफरत फैला करके देश में जिस तरह का वातवरन का निर्मान करना चाह रहे थे वैसे लोग चिनित हो गए हैं और चिनित होने के बाद जिस तरह का दम भर रहने उससे ही असपष्ट होता है कि उनकी कहां पर इस्थिती पहुँच गई है और वो अपनी इस्थिती अपर इस्थिती को बचाने के लिए जितना भी रटन तु बात बोल ले उनको अब बचना नहीं है उनको नियाय के परिधी में आना है वो तो खुद वोड रहें कि तेजस्वी आनल हूं पर केस कर वाया है प्रसाया है हमको और टेजस्वी जी सब काम नहीं कशतik हैं तेजस्वी जी डलितों, पिछलों enुचितों को चेहरे पर भूस्कान देने का काम करते हैं और वैसे लोग जो नफरती बात चेत्रवाद को बढ़ावा देते हैं वैसे लोग स्वम चिनित हो जाते हैं और उसको तमिल नाडू पुलिस और बिहार पुलिस दोनों ने चिनित कर लिया है दोनौ जगह केस हुआ है जल्द ही वो स्लाकों के पीछे हों ले जल्द ही मनिस काना कि को टी च्टहिं या फैर उठा कि आसमान को कला चाहता है इसा कुछ होने वाला नहीं पर एक परप्षीय के प्रिवार को से लितों को सेवा करने वाली जो है लालुव जादों के पडिवार है और जल्द सजल्द मनिस कस्याप जेल में हो गया और कौन है पहचानते भी नहीं क्या प्रतिक्रिया कमेंड बॉक्स में बताएगा वीडियो फेस्बुक पर देखते हैं सेर कीजिए यूट्यूब पर देख सब्सक्राइब किजिए धरनवाद